Hello friends, welcome to my YouTube channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं B.a.final year English literature paper first 2023 के पेपर के बारे में। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सेक्शन ए। सेक्शन ए में टोटल 10 क्वेश्चंस जो कि आपके टू टू मार्क्स के होते हैं एंड आपको हर एक क्वेश्चन करना कंपलसरी होता है। जिसमें आपका फर्स्ट क्वेश्चन आया है, what makes the speaker in the poem ecology energy after the, यहाँ पर एनर्जी की जगह एंग्री आएगा, ई नहीं आएगा, ठीक है, ए आएगा। Angry after the first rain year after year, कि ऐसा क्या रीज़न है जिसके कारण जो स्पीकर हैं, जो पोइट हैं, वो जब भी हर साल पहली रेन होती है तब वो गुस्सा हो जाते हैं। क्यों गुस्सा हो जाते थे? तो पोइम की स्टार्टिंग की ही लाइन है कि जब भी मानसून की पहली रेन होती है तब उनके घर के बाहर बगीचे में तीन रेड चंपक ट्रीज़ हैं और उन पर फ्लावर्स लग जाते हैं और उन फ्लावर्स के जो पोलन की खुशबू है, स्मेल है, वो बहुत ज़्यादा हैवी एंड सफोकेटिंग है, जिससे कि पोइट की जो मदर है उन्हें एलर्जी है। इस कारण जो पोइट है वो गुस्सा हो जाते हैं कि उनकी जो मदर है वो उन्हें उन ट्रीज़ को काटने नहीं दे रही है। अगला क्वेश्चन है, why was the mother grateful to God in the poem night of the scorpion. क्यों ग्रेटफुल थी? क्योंकि पोइट की मदर है जो, वो उसने ये कहा कि शुक्र है भगवान का कि बिच्छू ने उन्हें काटा, उनके बच्चे को नहीं काटा। सिर्फ इसी कारण कि उन्हें इस बात की प्रॉब्लम नहीं थी कि बिच्छू ने उन्हें डंक मार दिया, उन्हें इस बात की खुशी थी कि उनका बेटा सेफ है। अगला क्वेश्चन है, describe the reason of divorce by the man in the poem at the back of progress. क्या रीज़न था जिसके कारण जो मैन है वो डिवोर्स दे रहा था? तो यहाँ पर एक पर्सन के बारे में बताया गया था जो कि अपनी, यानी कि पहले वो एक मैरिज करता है, फिर उसे डिवोर्स देता है, फिर एक मैरिज करता है, उसे डिवोर्स दे देता है। क्योंकि यहाँ पर जो पर्सन है वो कभी डोवरी के लिए, कभी जो अपनी वीमेन है, अपनी जो वाइफ है उससे खुश नहीं होता था, उसकी छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा हो जाता था, कभी बच्चे को लेकर, इन सब कारण से वो अपनी जो वाइफ है उन्हें डिवोर्स दे रहा था। अगला क्वेश्चन है, what is the message of the poem once upon a time. क्या बताया गया है? तो इसमें मेन क्या है कि जो, अ, स्पीकर होते हैं वो अपने बेटे से बात कर रहे होते हैं, अपने सन से बात कर रहे होते हैं कि किस तरीके से जैसे जैसे टाइम बीतता जाता है तो हम जैसे जैसे टाइम के साथ हम क्या है कि एक नकली जो बिहेवियर होता है उसे सीख लेते हैं और जो रियल बिहेवियर होता है वो धीरे धीरे ख़त्म होने लग जाता है। तो उसके बारे में बताया गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, how does the poem women to man convey the fear of a mother of her unborn child. क्या फियर होता है एक मदर को? तो मदर को क्या फियर था कि जब उसका जो अनबॉर्न चाइल्ड मतलब इस दुनिया में आएगा तो कहीं वो उस ब्लेड की तीखी धार को देखकर, उसकी चमक को देखकर डर ना जाए। ठीक है, तो उसके बारे में है। अगला क्वेश्चन है, what is the theme of the poem women in Dutch paintings. क्या थीम बताई गई है? तो डच जो पेंटिंग्स है उसमें वीमेंस को बताया गया है जो कि बहुत ज़्यादा शांत है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो आ, मतलब मूर्ख हैं या फिर वो अनपढ़ हैं, ठीक है, या फिर वो डरी हुई है, घबराई हुई है, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो शांत है, वो दूसरों की रिस्पेक्ट करती है, उनकी बातें मान लेती है because वो सेंसिटिव होती हैं और उन्हें वैल्यू करना आता है। अगला क्वेश्चन है, who performs the operation of the twins in the play Tara with with what result. सबसे पहले ऑपरेशन किसने किया था? ये जो तारा प्ले है उसमें डॉक्टर ठक्कर ने। और क्या रिजल्ट हुआ कि जो वो कॉमन लेग थी वो चंदन को दी गई थी, तारा के ब्रदर को, लेकिन वो लेग ना तो चंदन को सेट आई और ना ही वो जो लेग थी वो तारा को मिल सकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, describe the relationship between Tara and Chandan in the play. अब चंदन और तारा का क्या रिलेशन है कि वो दोनों ब्रदर एंड सिस्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, describe the literary term paradox. Paradox क्या होता है? तो पैराडॉक्स में क्या होता है कि एक लाइन दी जाती है जिसमें कॉन्ट्राडिक्टरी ऑपोजिट वर्ड्स होते हैं, ठीक है, उसे कहते हैं। जैसे I met I met sweet death, तो यहाँ पर जो डेथ है उसे क्या बताया गया था? स्वीट। इस तरीके से डेथ कभी भी स्वीट नहीं होती है, तो यहाँ पर ये पैराडॉक्स का एक एग्जाम्पल है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, explain the term Indo Anglian literature. Indo Indian Anglian literature क्या होता है? इंडो का मीन्स हो गया एक इंडियन पर्सन, एंग्लियन का मीन्स हो गया कि जब वो इंग्लिश में अपनी राइटिंग, अपने वर्क्स लिखता है, पोइट्रीज, प्रोज वगैरह लिखता है, तो उसे हम इंडो एंग्लियन लिटरेचर कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर आपका है सेक्शन बी। सेक्शन बी में आपकी तीन स्टैंजाज आई हुई हैं, जिसमें से फर्स्ट स्टैंजा जो है उसमें यहाँ पर जो स्टैंजा है उसमें कहा गया है, his employees speaks in such a low voice that no one would ever suspect how at home he raised his voice is wild to his family, but with his buddies on the porch or at uh, movies indulges in loud harangues on politics. तो ये कौन सी पोइम में से आई हुई स्टैंजा है आपको ये बताना था। तो ये at the back of progress जो पोइम है उसमें से आई हुई है। एंड इसके बाद ये जो पोइम के पोइट है इसका नाम भी आपको बताना है, तो तस्लीमा नसरीन। नेक्स्ट है, I want to be what I used to be when I was like you. I want to unlearn all the all these muting things. Most of all I want to relearn how to laugh. तो इस पोइम की बेसिकली बात ही ये थी कि जो चीज़ मैं सीख चुका हूँ मैं उसे भुला देना चाहता हूँ, और जो चीज़ मैं बचपन में जो रियल थी मैं उसे वापस से सीखना चाहता हूँ। और वो क्या चीज़ थी? हंसी, कि किस तरीके से रियल हंसा जाता है, मन से हंसा जाता है। तो ये जो पोइम है ये आपकी है वंस अपॉन ए टाइम, जो कि गैब्रियल ओकारा के द्वारा लिखी गई है।
इसके बाद जो नेक्स्ट आपकी स्टैंजा है, ये आपकी तारा प्ले में से आई हुई है। इसके बाद सेक्शन बी में पार्ट सेकंड में चार क्वेश्चन है, जिसमें से आपको तीन क्वेश्चन करने थे। पहला जो क्वेश्चन है वो आपकी poem don't call me Anglo Indian इस पोइम में से आई हुई है, पूरी आपको यहाँ पर समरी ही लिखनी थी। थीम क्या थी? इसमें यह कहा गया है कि जो पोइट होते हैं, उन्हें कभी भी क्लासिफिकेशन नहीं करना चाहिए, उन्हें एक पोइट माना जाना चाहिए जो कि पूरे वर्ल्ड के पोइट होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है write a short note on the similes used in the poem telephone conversation by Wole Soyinka. तो यहाँ पर बेसिकली आपको जो टेलीफोन कॉन्वर्सेशन पोइम है उसकी पूरी समरी अगर आप लिख देते तो भी आपका आंसर सही था। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर है, यहाँ पर सिमिल में मेन बातें क्या थी, वो जैसे red letter box, red bus, वो जो बातें थी, टेलीफोन के लिए एक बूथ बना हुआ था रेड कलर का, वो चीज़ें ज़्यादा थी, ठीक है। बट आपको यहाँ पर पूरी समरी लिख देनी थी। इसके बाद अगला क्वेश्चन था, Tara by Mahesh Dattani is the drama that address the issue of gender discrimination discuss. तो आपको कहा था कि या तो आपसे थीम से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा या आपको डायरेक्ट थीम दे दी जाएगी। तो आपको पहले थीम के बारे में बताना है कि ये जो थीम है ये सही है एंड इसके साथ ही बाद में आपको पूरी समरी यहाँ पर लिख देनी है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है सिंबलिज्म। सिंबलिज्म क्या होता है और एलिगरी क्या होता है उसके बारे में बताना था। तो सिंबलिज्म क्या होता है बेसिकली, यानी कि एक वर्ड का यूज़ किया जाता है जो कि सिंबल होता है जिसके थ्रू हम किसी और बात को बताते हैं। जैसे कि जो रेड रोज़ है वो किस चीज़ का सिंबल है, तो वो लव का सिंबल है इस तरीके से। फ्लैग जो तिरंगा है वो किसका सिंबल है, वो इंडिया के फ्लैग का सिंबल है। एलिगरी क्या होता है, ये भी एक सिंबलिक फॉर्म में एक मेटाफर होता है, ठीक है, मेटाफर का एक एक्सटेंड फॉर्म होती है। इसके बाद है सेक्शन सी। सेक्शन सी में आपके टोटल फोर क्वेश्चन आए हुए हैं, जिसमें से आपको टू ही क्वेश्चन करने थे। पहला जो क्वेश्चन है वो आपका कजरना ट्री में से आया हुआ है और ये मैंने आपको बताया हुआ था। इसके अलावा पोस्ट कार्ड फ्रॉम कश्मीर, ये भी आपको बताया था कि आ सकते हैं चांस। देखो कभी भी हमें गैस पेपर के पीछे नहीं भागना चाहिए, हो सकता है कि वो आ जाए, ठीक है, कभी हो भी सकता है ना भी आए, ये तो कुदरती हो जाता है कि कभी आ जाती हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है कि discuss the relationship between Tara and Chandan. Direct आपको ये लिखना था, दोनों ब्रदर एंड सिस्टर हैं। उसके बाद आप पूरी यहाँ पर समरी लिख सकते थे कि दोनों एक दूसरे की बहुत ज़्यादा केयर करते थे, एक दूसरे से लव करते थे, वो सब बातें। इसके अलावा जो अगला क्वेश्चन है वो आपका आया था, what is the mean by the term Renaissance. Renaissance का क्या मीनिंग होता है, तो रिनेसा का मीन्स होता है रीबर्थ, रिवाइवल। तो यहाँ पर जब रीबर्थ होता है आर्ट का, लिटरेचर का, तो उसे हम रिनेसा, एक ऐसा टाइम पीरियड जिसमें रीबर्थ हुआ किस चीज़ का, आर्ट एंड लिटरेचर का, उसे हम क्या कह देते हैं, रिनेसा। इसके बाद ये बताना था how did Renaissance develop in India and what with the result, कि किस तरीके से ये इंडिया में डेवलप हुआ था और इसके क्या क्या रिजल्ट निकले। तो इस तरीके से आपका पेपर आया था। होपफुली आप सभी का पेपर अच्छा हुआ होगा। एंड अब आपको नेक्स्ट पेपर की अच्छे से तैयारी करनी है, उसके लिए प्लेलिस्ट बनाई हुई है अलग से, आप उस प्लेलिस्ट को सर्च कर सकते हैं एंड वहाँ पर आपको सेकंड पेपर की जितने भी टॉपिक्स हैं उन सब की वीडियोस एंड नोट्स मिल जाएंगे। इसके साथ ही अगर आपको कोई डाउट है तो आप हमें टेलीग्राम चैनल पर कांटेक्ट कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल है जो वो Nyi Shuruwat के नाम से है। So thank you friends for watching my video. Thank you.